Hello दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। सबसे पहले तो आप सभी को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड वेलकम करता हूं आप सभी का फ्यूचर server पे वेयर नॉलेज वाइडर। दोस्तों आज हम लोग अपने business economics के सेकंड वीडियो लेक्चर में आ चुके हैं। इसके पहले का वीडियो लेक्चर या प्रीवियस वीडियो लेक्चर जो है, जिसमें कि हम लोग ने इस चैप्टर का स्टार्टिंग किया था, that is your market structure and its pricing, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दिया है, वहां से जाके पहले आप उस वीडियो को देख के आइए, क्योंकि अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो ये वीडियो या फिर इस टॉपिक को या इस टॉपिक पर डिस्कशन करना वर्थलेस है। ठीक है, तो पहले जाइए उसको देख के आइए, और उसका ही ये दूसरा पार्ट है, ठीक है, जिसमें कि हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं अपना topic that is price determination under perfect competition. तो चलिए बिना देर के हुए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, that is your price determination under perfect competition. देखिए परफेक्ट कंपटीशन में जैसे मैं, मैं बताया था कि परफेक्ट कंपटीशन में जो प्राइस डिटरमाइनर है या जो प्राइस को तय करता है या जो प्राइस को फिक्स करता है वो आपका बेसिकली इंडस्ट्री होता है। और इंडस्ट्री के बारे में आपको बताया था मैंने कि इंडस्ट्री क्या होता है। इंडस्ट्री बेसिकली क्या होता है, फर्म्स का ग्रुप होता है। जैसे कि बहुत सारी स्टील की कंपनीज हैं, स्टील के फर्म्स हैं, और ये बहुत सारे स्टील के फर्म्स तैयार करते हैं स्टील इंडस्ट्री। ठीक है, तो यही कहलाता है इंडस्ट्री और यही कहलाता है फर्म्स। ठीक है, और यही कहलाता है इन दोनों के बीच का डिफरेंस। तो आपको क्या पता चला कि जो इंडस्ट्री है वही प्राइस तय करता है in the case of perfect competition. Industry में जो प्राइस होता है या जो कीमत होता है वो कैसे तय होता है, जब मार्केट डिमांड मार्केट सप्लाई या market demand curve market supply curve को इंटरसेक्ट करता है, तो उस दौरान जहां पे वो जिस पॉइंट पर वो इंटरसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, वही पॉइंट आपका इक्विलिब्रियम प्राइस कहलाता है या उसी प्राइस को मार्केट प्राइस भी कहा जाता है। अगर बात की जाए परफेक्ट कंपटीशन में कीमत तय करने की, तो ये उस कीमत या उस बिंदु पर या उस पॉइंट पर तय होता है जहां की market demand curve market supply curve को इंटरसेक्ट करता है। Individual firms take the market price to determine fix and adjust their supply accordingly. जो इंडिविजुअल फर्म्स हैं वो मार्केट प्राइस को लेती हैं, यानी कि कुल मिला के बात यह है कि जो फर्म्स हैं या इंडिविजुअल फर्म्स हैं वो लोग प्राइस मेकर नहीं होते हैं, बल्कि वो लोग प्राइस टेकर होते हैं। प्राइस मेकर इंडस्ट्री होता है, यानी कि in the case of perfect competition price maker industry होता है और प्राइस टेकर फर्म होता है। प्राइस टेकर फर्म होगा और प्राइस मेकर इंडस्ट्री होगा। अब इन दोनों को डायग्राम के थ्रू समझते हैं, या फिर इन दोनों इन दोनों कहने का मतलब है फर्म और इंडस्ट्री का जो प्राइस डिटर्मिनेशन है कैसे होता है, क्या होता है in the case of perfect competition, वो समझते हैं। तो अगर बात की जाए संस्थाओं की या फर्म्स की in the case of perfect competition या अंडर परफेक्ट कंपटीशन, तो वहाँ का डिमांड कर्व या फिर फर्म के अंडर में जो डिमांड कर्व होता है उसकी जो इलास्टिसिटी होती है वो basically infinitely elastic demand curve होता है। ठीक है, इनफाइनाइटली या यूँ कहें तो परफेक्ट डिमांड कर्व होता है, perfectly elastic demand, perfectly inelastic demand, not perfectly elastic demand, perfectly, perfectly inelastic, perfectly elastic demand, not inelastic, perfectly elastic demand curve होता है। ठीक है, या यूँ कहें तो इनफाइनाइटली इलास्टिक डिमांड भी इसको कहा जाता है, डिमांड कर्व कहा जाता है। अब इसमें होता क्या है, होता यह है कि मांग जितना भी हो कीमत जस का तस दस का दस बना रहेगा। कीमत जस का तस दस का दस बना रहेगा, कहने का मतलब है कीमत जो है वो फिक्स्ड रहेगा, फर्क नहीं पड़ता है कि डिमांड कितना है, फर्क नहीं पड़ता है कि मांग कितना है। यानी कि there is a no effect of demand of a product, of a particular product on the price of that particular product. मतलब किसी भी पार्टिकुलर प्रोडक्ट का जो डिमांड है उसका असर उस पार्टिकुलर प्रोडक्ट के प्राइस पर, कीमत पर नहीं पड़ता है। अगर बात की जाए वहीं इंडस्ट्री की, तो आप ध्यान से देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आपका डिमांड कर्व है और सप्लाई कर्व है एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ई पर, और पॉइंट ई ही आपका इक्विलिब्रियम प्राइस है, मार्केट प्राइस है, और ये वही प्राइस है जिसको कौन तय कर रहा है, उद्योग या फिर इंडस्ट्री। तो कुल मिला के बात हमें ये समझ में आई कि जो फर्म है वो infinitely elastic demand curve face करता है, जो कि ये बताता है कि फर्क नहीं पड़ता है कितना आउटपुट हो, कीमत जस का तस दस का दस बना रहेगा। Means no matter how many units of output are supplied, the price will remain the same. Hence, we can conclude that कि under perfect competition market एक individual firm price taker होता है और वहीं एक individual, not individual, एक इंडस्ट्री अपने आप में प्राइस मेकर होता है। इंडस्ट्री प्राइस मेकर होता है और फर्म प्राइस टेकर होता है। अब बात करते हैं मोनोपोली और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। सबसे पहले मोनोपोली क्या होता है? मोनोपोली का अगर हम लोग जो ये वर्ड है, कंबाइंड वर्ड है, इसको रूट्स में तोड़ें या दो भागों में तोड़ें तो एक आएगा आपका मोनो और दूसरा आएगा आपका पॉली। मोनो का मतलब होता है सिंगल, वहीं पॉली का मतलब होता है सेलर। तो सिंगल सेलर, एकल विक्रेता हिंदी में कहते हैं इसको। तो मोनोपोली बेसिकली एक सिंगल सेलर होता है जो कि पूरे इंडस्ट्री पर डोमिनेट करता है और इसके लिए या फिर इसके बिजनेस के ऊपर किसी तरह का रेस्ट्रिक्शन, रेस्ट्रेंट नहीं होता है। There is no any type of restriction और restraint, and it is basically a Extreme result of free market capitalism, यानी कि फ्री मार्केट कैपिटलिज्म का ये एक एक्सट्रीम रिजल्ट है। मैं रिजल्ट नहीं बोल रहा हूं, एक्सट्रीम रिजल्ट, चरम, चरम परिणाम है, या यूं कहें तो एक्सट्रीम रिजल्ट, एकदम टॉप वाला रिजल्ट है, ठीक है। तो ये चीजें हैं। अब इनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करें, देखिए वीडियो के बीच बीच में मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बोलूंगा जो कि आपके सेमेस्टर एग्जाम के रिगार्डिंग, आपके सेशनल एग्जाम के रिगार्डिंग, या यूं कहें तो मिड टर्म एग्जाम के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट होगा। तो वो क्वेश्चन मैं वीडियो के बीच में बोलता रहूंगा और फिलहाल मैं वही एक क्वेश्चन बोलने वाला हूं जो कि आपके इन सारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नोट कीजिएगा, इस क्वेश्चन को मैं बोलूंगा ही और आपको इसे नोट डाउन करना है। क्वेश्चन है, define perfect competition market and discuss its characteristics and their price determination under perfect competition market and price determination under perfect competition market. तो ये क्वेश्चंस आपके सेमेस्टर एग्जाम्स में, मिड टर्म एग्जाम्स में या सेशनल एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। पूछेंगे ये जरूरी नहीं, लेकिन पूछे जा सकते हैं, चांसेस ज्यादा हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है, यहाँ पे हाई बैरियर होता है टू एंट्री। कहने का मतलब है आगमन पर रोक है, रेस्ट्रिक्शन ऑन एंट्री। आगमन पर क्या है, रोक है। Competitors are not able to enter the market and the monopoly can easily prevent. और इसी तरीके से मोनोपोली क्या होता है, मोनोपोली आराम से कंपटीशन को रोक देता है। क्यों? क्योंकि कोई बाहरी आएगा नहीं भाई, अकेले तो कोई, या यूं कहें तो ताली एक हाथ से नहीं बजती है, ताली के लिए दो हाथ चाहिए, ठीक है। तो ताली एक हाथ से नहीं बजती है। कहने का मतलब है मोनोपोली या कंपटीशन अगर होना है तो कंपटीशन होने के लिए दो व्यक्तियों की जरूरत है। There is a two person required for existence of a competition. Competition के एग्जिस्टेंस के लिए दो व्यक्ति या दो कंपनीज या दो फर्म्स का होना आवश्यक है, तभी जाके कंपटीशन होगा। कहने का मतलब है कि एक हाथ से ताली नहीं बज सकती और यही कारण है कि दूसरा हाथ लाने ही नहीं दिया जाता। कहा जाता है ए हाथ रुक जाओ, तुम बाहर ही रहो मार्केट से, केवल एक ही हाथ अंदर रहेगा, और एक हाथ अंदर रहेगा तो ताली बजेगी ही नहीं, कंपटीशन होगा ही नहीं। एक हाथ अंदर ना होने का, एक हाथ अंदर रहने का मतलब है कि केवल एक सेलर ही अंदर रहेगा और कंपटीशन होगा ही नहीं।
दूसरा इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है सिंगल सेलर। सिंगल सेलर कहने का मतलब है कि यहाँ पे केवल एक विक्रेता होता है, मोनोपोली मार्केट में केवल एक सेलर होता है। तीसरी अगर बात करें तो ये प्राइस मेकर होता है, प्राइस मेकर, और मेकर ही होगा, टेकर तो यहाँ पे कोई चीज़ होगा ही नहीं, और लेने के लिए भी तो कोई चाहिए, खुद ही प्राइस मेकर खुद ही प्राइस टेकर, बिल्कुल कह सकते हो। खुद ही प्राइस क्या करता है, तय करता है। यानी कि जो कंपनी मोनोपोली को ऑपरेट करती हैं वो कीमत को या प्रोडक्ट के कीमत को क्या करती हैं, तय करती हैं, and that it will sell, जिस पर कि ये प्रोडक्ट्स को बेचेगा बिना किसी कंपटीशन के अपने प्राइसेस को चेक करते हुए, जिसके परिणाम स्वरूप मोनोपोली जो है वो अपनी इच्छा पर क्या कर सकते हैं, कीमत को जब चाहें तब बढ़ा सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इकोनॉमीज ऑफ स्केल के बारे में। यही इसका पांचवा कैरेक्टरिस्टिक्स और लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है, वो ये है कि मोनोपोली जो है often can produce at a lower cost than smaller companies. मतलब ये प्रोडक्शन लोअर कॉस्ट पे भी कर सकती हैं। कौन? मोनोपोलीज स्मॉलर कंपनीज में जैसे होता है, स्मॉलर कंपनीज से भी कम दाम पर, जैसे कि स्मॉलर कंपनीज कम कॉस्ट पर करते हैं ना, तो उससे भी कम कॉस्ट पर एक मोनोपोली क्या कर सकता है, प्रोडक्शन कर सकता है। Monopoly can buy huge quantity of inventory. Monopoly बहुत ज़्यादा मात्रा में इन्वेंट्री क्या कर सकता है, खरीद सकता है, और जिसके परिणाम स्वरूप मोनोपोली जो है अपनी कीमत को कम कर सकता है, और जिससे कि अपने आप ही क्या होगा, स्मॉलर कॉम्पिटिटर्स सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, या छोटे-छोटे जो आपके प्रतिस्पर्धा या प्रतिस्पर्धा करने वाले लोग हैं, जो प्लेयर्स हैं, वो सर्वाइव कर ही नहीं पाएंगे। अब बात करते हैं price determination under monopoly market. Monopoly market के तहत क्या प्राइस डिटर्मिनेशन होता है या क्या प्राइस का डिटर्मिनेशन या प्राइस कैसे तय किया जाता है। तो मोनोपोली में हर एक सेलर चाहता है अधिक से अधिक लाभ कमाना। इस फैक्ट को प्रोफेसर मार्शल ने बताया है कि monopolist want to earn maximum monopoly gain by selling his goods. मतलब बहुत बहुत ही ज़्यादा गेन कमाना चाहता है एक मोनोपोली सेलर, या सॉरी मोनोपोली सेलर कहना सही नहीं होगा, मोनोपोलिस्ट कहना सही होगा। तो मोनोपोलिस्ट जो है वो अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहता है। A monopoly firm is like an industry. Monopoly firm एक इंडस्ट्री की तरह होता है, as the single seller constitute the entire market for the product. क्योंकि जो सिंगल सेलर है वो पूरे मार्केट का कीमत तय करता है प्रोडक्ट के लिए, which has no close substitute, जिसका कि क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता है। अब ये क्लोज सब्स्टिट्यूट ना होने का मतलब क्या है, रेलवे का कुछ टाइम पहले जब ये एरोप्लेन वगैरह नहीं हुआ था तो रेलवे का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं था, पैदल तो आदमी जाएगा नहीं। तो रेलवे का कोई अदर सब्स्टिट्यूट नहीं था। और अभी भी अगर कुछ पॉइंट ऑफ व्यू से कहा जाए तो मिडिल क्लास के लिए या जो लो बजट लोग हैं, एक मिडिल क्लास पर्सन की बात की जाए, मिडिल क्लास इकोनॉमी क्लास के लोगों के बारे में बात किया जाए, तो उनके लिए ऑप्शन केवल एक, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रेवल करने का ट्रेन है, रेलवे है। मिडिल क्लास की मैं बात कर रहा हूँ। अब ये मत बोलना कि कार से भी तो जा सकते हैं, भाई मिडिल क्लास कार अफोर्ड करेगा तब ना कार से जाएगा। ऐसे तो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाए तो उसको ट्रेन करना ही होगा। कहने का मतलब है उसके पास कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट मौजूद नहीं है। और एक और बात, रेलवे आपको जहाँ जहाँ तक पहुँचा सकता है वहाँ वहाँ तक आपको कोई नहीं पहुँचा सकता। अब इसको निगेटिव वे में मत ले लीजिएगा उड़ीसा के इंसिडेंट से लिंक करते हुए। तो <laughs> रेलवे आपको जहाँ जहाँ तक पहुँचा सकता है वहाँ वहाँ तक आपको कोई नहीं पहुँचा सकता, ये बात है। और इसी वजह से इसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं है। तो एक तरीके से कह सकते हैं रेलवे के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ टाइम के लिए कुछ परसेंटेज में इसमें भी मोनोपोलिज्म है, ठीक है। However demand of the product is not in control of monopoly firm. लेकिन जो प्रोडक्ट का डिमांड है, देखिए हर एक चीज़ वो कंट्रोल कर देगा, कीमत कंट्रोल कर लिया, कंपटीशन कंट्रोल कर लिया, लेकिन क्या मांग को कंट्रोल कर पाएगा? नहीं, मांग को वो नियंत्रित नहीं कर सकता। तो इस वजह से आउटपुट को बढ़ाने के लिए, अधिक से अधिक आउटपुट को बेचने के लिए मोनोपोलिस्ट को अपना क्या करना पड़ेगा, कीमत को कम करना पड़ेगा। और इसी वजह से मोनोपोली फर्म जो है वो downward sloping demand curve face करता है, यानी कि इसका जो डिमांड कर्व होता है वो अपवर्ड नहीं होता है, डाउनवर्ड, मतलब डाउनवर्ड करने का मतलब नीचे की तरफ होता है। कैसे, तो ध्यान दीजिए, यहाँ पे डिमांड कर्व है। अब देखिए प्राइस जब ओपी है तो डिमांड क्या हो रहा है, ओक्यू। लेकिन जैसे ही प्राइस ओपी से घटकर ओपी डैश हुआ, वैसे ही ओक्यू से बढ़कर ओक्यू डैश इसका आउटपुट हो गया, यानी कि ज़्यादा बिकने लगा। सो डिमांड कर्व इस तरीके के मार्केट में निगेटिवली स्लोप्ड होता है, पॉजिटिवली नहीं, निगेटिवली सोल्ड होता है। कहने का मतलब है कि कीमत कम करके ही आप अधिक से अधिक गुड्स बेच सकते हो अंडर मोनोपोली मार्केट। अगर मोनोपोली मार्केट में आपको प्रोडक्ट अधिक से अधिक बेचने हैं तो आपको कीमत क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, आपको कीमत कम करना पड़ेगा। यानी कि इस केस में होता क्या है कि जो आपका मार्जिनल रेवेन्यू होता है वो एवरेज रेवेन्यू से क्या होता है, कम होता है। अब ये मार्जिनल रेवेन्यू एवरेज रेवेन्यू क्या होता है इसके बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में ही बता दिया है कि क्या होता है, इसके कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, ये सारी बातें आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में, पहले वीडियो लेक्चर में बता दिया है। और इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को पहले देख के आइए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दिया है, वहाँ से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो उम्मीद है ये टॉपिक या पूरा चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा और ये चैप्टर यहीं पे एंड होता है।
और एक आपको मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया है वीडियो के बीच में, आप पीछे से जाके फिर उस क्वेश्चन को नोट डाउन कर सकते हैं, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है from the point of view semester exam और सेशनल एग्जाम। सो उम्मीद है ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी regarding this chapter in this second video lecture. So तब तक के लिए बने रहिए फ्यूचर server के साथ, where gets knowledge wider. And हाँ दोस्तों, अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, फिर से मैं कह रहा हूँ ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे मैं इन सारे वीडियो लेक्चर्स का जो भी पीडीएफ होता है वो अपलोड करता हूँ उस चैनल पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दिया है। तो जाइए चैनल को ज्वाइन कीजिए। सो, उम्मीद है ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। सो, तब तक के लिए बने रहिए फ्यूचर server के साथ, where gets knowledge wider. And तब तक के लिए आप सभी को हमारी टीम की तरफ से, फ्यूचर server टीम की तरफ से धन्यवाद।